Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है chapter number two historiography Indian tradition. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो आपको याद दिला दूं दोस्तों कि ये जो चैप्टर है इसमें हमें इंडियन historiography में पढ़ना था, historiography के बारे में पढ़ना था। और स्टार्टिंग के जो दो लेक्चर्स हुए हैं उसमें हमने पहले लेक्चर में एंशिएंट historiography आपको पढ़ा दिया। फिर सेकेंड जो लेक्चर था इसमें हमने मीडिएवल historiography यानी बीच के जो वक्त था उसके दौरान क्या-क्या चीजें हुई थी वो हमने बता दिया था। और तीसरा आज जो लेक्चर है, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मॉडर्न historiography, यानी historiography मॉडर्न जमाने में, मॉडर्न पीरियड के टाइम में historiography कैसे हुआ था, क्या-क्या चीजें हुई थी, ये हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। तो छोटा सा ही वीडियो होगा आज का, लेकिन ध्यान से देखना बहुत इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चंस इसमें से बहुत सारे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना, बहुत ही छोटा वीडियो है, इंपॉर्टेंट है, एंड तक देख लेना। और साथ ही में दोस्तों आपके लिए हमने साइंस का और मैथ्स का पूरा का पूरा सिलेबस हमने कंप्लीट कर रखा है। बाकी जो साइंस के जो एक दो चैप्टर्स रह गए उसके भी कंटिन्यूस लेक्चर्स चल रहे हैं, हम लोग डालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। तो वहां पे आप चेक कर सकते हो, बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है। मैथ्स का तो पूरा ही पूरा सिलेबस कंप्लीट करके रखा है, बाकी history, geography, political science and हर चीज वहां पे हमने डाल के रखा हुआ है। तो आपको जो भी चेक करना है प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो, हर चीज आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है, ध्यान से देख लेना। और साथ ही में अगर आप हमने हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिसका नाम है जे आर टॉक्स, उसको भी देख लेना। और अभी अभी हमने व्लॉगिंग चैनल की भी शुरुआत की है, तो उसको भी फटाफट से क्या कर लेना दोस्तों, स्टार्ट कर देना, यानी कि सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों, जरूर से देख लेना, बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली चीज यहां पे इंडियन historiography में आज जो हम लोग को पढ़ना है वो है दोस्तों मॉडर्न historiography, या फिर आप यूं कहो तो historiography, यूं कहो तो क्या नाम है इस टॉपिक का, historiography, जो कि है मॉडर्न पीरियड, या फिर historiography in the modern period, यानी मॉडर्न जमाने में जब हो गया, मॉडर्न जमाना मतलब ब्रिटिश के टाइम का जमाना, उसको मॉडर्न पीरियड कहा जाता है, यानी मॉडर्न हिस्ट्री कहा जाता है। तो मॉडर्न हिस्ट्री के टाइम के अगर बात करूं, मॉडर्न पीरियड के टाइम की बात करें, तो उसमें क्या रोल है historiography का, ये हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। छोटा सा टॉपिक है, फटाफट देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर ट्वेंटी सेंचुरी की बात करें तो इसको कहा जाता है मॉडर्न पीरियड या फिर मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में कहा जाता है। तो वो टाइम पे क्या हुआ कि यहाँ पे इंडियन आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट काफी ज्यादा सक्रिय हो गया था, क्योंकि वो हिस्ट्री को खोद खोद के निकाल रहे थे, यानी कि बहुत सारी चीजें ऐसी थी जिनका पता वो टाइम पे चल रहा था, मॉडर्न डिस्कवरीज हो रही थी एंड बहुत सारी ऐसी आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन हो रहे थे एंड बहुत सारे रिसर्च होना शुरू हो गए थे। किसके अंडर में हो रहा था ये सभी चीज जो भी हो रहा था दोस्तों, वो ब्रिटिशर्स के अंडर में हो रहा था, यानी कि जो भी ब्रिटिशर्स थे उनके पास टेक्नोलॉजी आ गई थी, ठीक है ना, आर्कियोलॉजिकल सर्वे डिपार्टमेंट हो गया था, आर्कियोलॉजिकल रिसर्च हो पा रहा था, तो हर चीज में रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो पा रहा था। तो ये सब चीज ब्रिटिश के रूल के हिसाब से होने लगा एंड बहुत सारे एंशिएंट साइट्स, यानी कि ऐसे ऐसे जगह को खोजा गया जिसका अनुमान इंडियंस को भी नहीं था कि ये एक टाइम पे एग्जिस्ट करते थे, ठीक है ना। जैसे कि अगर बात करें तो वो टाइम पे आपको पता है हड़प्पन सिविलाइजेशन, आप सभी ने नाम सुना होगा हड़प्पा के बारे में, ठीक है। सबसे पहला शहर बोल लो या फिर गांव बोल लो या फिर जो बोलना है बोलो, लेकिन जो सिविलाइजेशन है, ह्यूमन सेटलमेंट, ह्यूमन सिविलाइजेशन यानी इंसानी की बस्ती, इंसान लोग पहली बार जब ग्रुप में रहने लगे, एक जगह घर बना के रहने लगे, वो सबसे पहला क्या था? हड़प्पन सिविलाइजेशन था। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन कहीं ना कहीं दफन हो गया था, आपको पता है जब 2000 का जमाना आ गया, 2000 नहीं बोलूंगा, ट्वेंटी सेंचुरी का, यानी 1900 जब आ गया ईयर 1900, ठीक है ना, ट्वेंटी सेंचुरी मतलब 1900 ईयर स्टार्ट हो गया, उसको बोलते हैं हम लोग ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है ना। तो ट्वेंटी सेंचुरी का जमाना आया तो वो टाइम पे एक्सप्लोरेशन बहुत हो रहा था, ब्रिटिशर्स क्या कर रहे थे, अलग अलग जगह पे ढूंढ रहे थे कौन कौन सी जगह क्या है, रिसर्च वगैरह सब चल रहा था। तो वो टाइम पे क्या होने लगा, तो बहुत सारे एंशिएंट साइट्स उसको खोदा जाता था, एक्सकवेट किया जाता था। एक्सकवेट करना यानी कि खोद के निकालना, ढूंढना, कुछ रिसर्च वगैरह करना इनका काम था। और ये सभी चीज जो हो रहा था, it was under the supervision of sir Alexander Cunningham. तो सर जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, उनके उनके सर होंगे, हमारे सर नहीं थे, ठीक है। तो सर अलेक्जेंडर कनिंघम थे जो ब्रिटिश के वो टाइम पे थे। तो ये फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, यानी कि जो हमारा डिपार्टमेंट बनाया गया था ब्रिटिश द्वारा, archaeological archaeological survey of India, ये डिपार्टमेंट जो है ये आज भी प्रेजेंट है। आज भी हम कोई भी कोई चीज खोजते हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे जब करते हैं, जमीन खुदाई करते हैं, उसमें से कुछ पुरानी चीजें मिलती है, तो वो डिपार्टमेंट को archaeological survey of India department कहते हैं। तो वो टाइम पे जो ब्रिटिश के अंडर में जब शुरू हुआ था, तो वो टाइम पे इसके जो सुपरविजन फर्स्ट डायरेक्टर जनरल जो थे वो कौन थे दोस्तों वहां पे? सर अलेक्जेंडर कनिंघम। ये देखो, ये सब चीजें याद रखने वाली चीज होती है, यही सब चीज एग्जाम में पूछता है, ठीक है ना, अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। सर अलेक्जेंडर कौन थे? सर अलेक्जेंडर कनिंघम जो थे इसमें प्रेजेंट थे और फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे डिपार्टमेंट के। और उन्होंने बहुत सारे ऐसे साइट्स जो है जो कि मेंशन किया गया था बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से, यानी कि आपको पता है बुद्धिस्ट टेक्स्ट लिखावट जो होती है बुद्ध की, उसके हिसाब से वो नॉलेज लेके अलग अलग जगह पे वो साइट्स पे जाते थे एंड उसकी खुदाई करते थे, सो that बहुत सारी चीजें जो है एक्सप्लोर हो सके। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन को डिस्कवर किया गया during the time of sir John Marshall, यानी कि जब जॉन मार्शल सर वो टाइम पे थे, यानी जो ब्रिटिश जनरल थे सर जॉन मार्शल, इनका जब टाइम आया तो वो टाइम पे जब एक्सकवेशन और ये जब रिसर्च का काम जब चल रहा था, तो वो टाइम पे ही हड़प्पन का खोज किया गया। हड़प्पा जो था, हड़प्पन सिविलाइजेशन का खोज किया गया। उसके पहले तक लोगों को पता नहीं था। देखो ये जो हिस्ट्री हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें से बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो 1900 ईयर्स तक लोगों को पता नहीं थी, लेकिन ये सब चीज ढूंढी गई, ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के हिस्ट्री बनाया गया, लिखावट की गई एंड उसके हिसाब से आज हम लोग इतना लंबा चौड़ा हिस्ट्री पढ़ते हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो ये सब चीजें धीरे धीरे डेवलपमेंट होती गई और धीरे धीरे लोगों को पता चल गया। एंड यही डिस्कवरी के कारण जो एंटिक्विटी था इंडियन हिस्ट्री का, यानी हमारा इंडिया हिस्ट्री कितना पुराना है ये इससे दर्शाता है, क्योंकि हड़प्पन सिविलाइजेशन इंडिया में पाया गया, यानी कि इंडिया का सबसे पहला ह्यूमन सेटलमेंट पाया गया है। यानी कि इससे एक चीज का अंदाजा लगा, इससे एक चीज का क्या पता लगा दोस्तों कि हमारा इंडियन ह्यूमन सेटलमेंट या फिर इंडियन सिविलाइजेशन कितना पुराना है। और इसको रिसर्च करने के बाद पता चला कि ये जो जमाना होगा ये थर्ड मिलेनियम का है, यानी कि थर्ड सेंचुरी का है, ठीक है ना। यानी थर्ड सेंचुरी यानी कि जब ये 300 हो रहा होगा, 300 इयर्स जब हो रहा होगा, वो भी कौन सा, बीसीई वाला। आपको पता है ना एडी और बीसी, एनो डोमिनी, बिफोर क्राइस्ट, ये सब पता ही होगा आपको। तो 300 एंड बीसी का यानी कितने साल पुराना ये ह्यूमन सेटलमेंट है, ऐसा रिसर्चर्स जो लोग थे जिन्होंने ये आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट वाले ने खोज के जब निकाला तो रिसर्च ने ये बता दिया कि हड़प्पन सिविलाइजेशन इतना पुराना है। तो आप सोच सकते हो इससे एक, एक चीज क्या साबित होता है कि हमारा इंडियन हिस्ट्री ना ये बाकियों के हिस्ट्री से भी सबसे पुराना, यानी कि सबसे पुराना एंशिएंट इंडियन सिविलाइजेशन ही है, यानी कि हड़प्पन सिविलाइजेशन है। तो इससे एक चीज ये पता चलता है, ठीक है ना। और उसके पहले का भी हो सकता है, ऐसा इसका मानना है, यानी कि ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है ये 300 ईयर्स बीसीई के पहले का भी हो सकता है, पर रिसर्चर्स द्वारा अप्रॉक्सीमेट फिगर बताया जाता है, 100% फिक्स नहीं होता है कि यही होगा, ठीक है ना, अप्रॉक्सीमेट डेट बता दिया जाता है। तो ये लगभग इतने साल पुराना है। और बहुत सारे ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने इंडिया के बारे में यहाँ पे लिखा गया था और इंडियन हिस्ट्री में लिखने की मदद की। जैसे कि आपको पता है ये सब चीज जब डिस्कवर होती गई, बहुत सारी चीज जब आती गई, तो वो टाइम पे हिस्ट्री लिखने का जिम्मेदारी जो था बहुत सारे अलग अलग ब्रिटिश ब्रिटिशर्स जो लोग थे उनका था। तो ये जो ब्रिटिशर्स लोग थे इन्होंने क्या किया, बहुत सारे हिस्ट्री को जब जमा हुई और हिस्ट्री जब समझ में आई उनकी, तो वो लोग ने लिखना शुरू किया और बहुत सारा ब्रिटिश ऑफिशियल ने ही इंडिया का हिस्ट्री लिखा हुआ है, करेक्ट है। और उनकी जो राइटिंग है ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिस्प्ले करती है in the influence of the policies of the British, यानी ब्रिटिश की जो पॉलिसीज बनती थी ये इसके हिसाब से कॉलोनियल ब्रिटिश पॉलिसीज जो होती थी उसमें ये हिस्ट्री का भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया जाता है, इसीलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके हिसाब से तीन वॉल्यूम बनाए। तीन वॉल्यूम का मतलब क्या होता है यहाँ पे मैं मेंशन करूंगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा रफ कर लूं पहले, फिलहाल में फिलहाल में मैं ऊपर का पोर्शन थोड़ा रफ कर देता हूँ, चलो इतना, क्योंकि बहुत सारी चीजें मुझे लिखानी भी पड़ती है ना, तो यहाँ पे मैं इसको रफ कर लेता हूं, ठीक है। तो अभी मैं क्या बता रहा हूं, थ्री वॉल्यूम्स, यानी कि तीन वॉल्यूम्स बनाए गए। लेकिन तीन वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, वॉल्यूम मतलब नॉट दैट वॉल्यूम, आप मोबाइल में जो वॉल्यूम बटन दबाते हैं उसका मतलब वो नहीं है। यहां पे वॉल्यूम का मतलब होता है दोस्तों तीन पार्ट बोल सकते हो, तीन पार्ट की किताबें, थ्री वॉल्यूम्स। जैसे कि आपको पता है, आप कभी भी पढ़ने जब जाओगे लाइब्रेरी वगैरह में तो आपको एक बुक मिलेगा। तो समझ लो कोई भी एक्स वाई जेड नाम का एक बुक है, ठीक है ना, समझ लो हिस्ट्री का कोई एक्स वाई जेड नाम का बुक है, तो उसका हो सकता है फर्स्ट वॉल्यूम हो, वही एक्स वाई जेड बुक का सेकंड वॉल्यूम हो, सेकंड पार्ट, और वही एक्स वाई जेड का एक तीसरा पार्ट भी हो, थर्ड वॉल्यूम। तो इसको बोलते हैं volume, first volume, second volume, third volume. इसमें कुछ लिखा रहेगा, पहला पार्ट रहेगा, फिर उसका कंटिन्यूएशन सेकंड पार्ट में रहेगा, फिर उसका कंटिन्यूएशन थर्ड पार्ट में रहेगा। तो ये तीन पार्ट में, तीन वॉल्यूम में बुक्स को डिवाइड करते थे वो जमाने में, और आज भी कहीं ना कहीं बहुत सारे बुक्स ऐसे वॉल्यूम्स में डिवाइड होते हैं। तो यहाँ पे तीन वॉल्यूम जो है लिखा गया था history of the British India, यानी कि जो ब्रिटिश इंडिया है, ब्रिटिश इंडिया जो है इसका जो हिस्ट्री लिखा गया था, ब्रिटिश इंडिया का हिस्ट्री जब लिखा गया दोस्तों तो उसका कितना वॉल्यूम बनाया गया, थ्री वॉल्यूम बनाया गया। और इसको लिखने में किसका हाथ था, ऑब्वियसली ब्रिटिश ऑफिशियल्स जो थे उनका हाथ था। और ये जो बुक था ये लिखा गया था जेम्स मिल द्वारा, यानी कि ये जो ब्रिटिश इंडिया का जो बुक था इसको किसने लिखा था, जेम्स मिल द्वारा लिखा गया था। और वो भी कौन से ईयर में लिखा गया था दोस्तों, वो लिखा गया था 1817, यानी आप देख सकते हो कितना पुरानी बात है ये, 1817 में ये चीज, ये बुक जो लिखी गई थी। एंड ये जो था पहला बुक था इंडियन हिस्ट्री के ऊपर पे, वो भी ब्रिटिश हिस्टोरियन ने लिखा हुआ, यानी कि किसी भी आ, देश में बहुत सारे हिस्ट्रीज लिखे गए थे, लेकिन इंडिया में सबसे पहली बार किसी ने एक इंडियन के ऊपर, यानी इंडियन की हिस्ट्री के ऊपर बुक लिखा हो तो वो कौन था, एक ब्रिटिशर था जिसका नाम था जेम्स मिल, 1817 में लिखा गया। तो ऐसा पहली बार हुआ था। एंड इससे एक चीज क्लियरली क्या पता चलता था दोस्तों कि हमारे इंडिया में कितने सारे कल्चर है, कितना सारा एक्सपेक्ट है हमारे इंडियन कल्चर का। और ये हिस्ट्री हमें बताता था कि हमारा इंडिया का हिस्ट्री जो है कितना पुराना भी है और कितना बड़ा है, कितना ज्यादा एक्सपांडेबल है, यानी कि एक चीज नहीं, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, ऐसा यहाँ पे ये बुक जो है मेंशन करता है। और साथ ही में यहां पे द हिस्ट्री ऑफ इंडिया एक और बुक लिखा गया है जिसका नाम है द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है, द हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये जो बुक है they were written by the Mountstuart Elphinstone, ठीक है ना, जो कि गवर्नर ऑफ बॉम्बे थे, ठीक है ना, मैं नाम लिखूंगा, that is written by Mount Stuart Elphinstone, ठीक है ना, बहुत भयंकर नाम है, माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन। देखो ससुरा जीप टेढ़ी हो जाती है बोलने में, एल्फिंस्टन, ठीक है। तो ये माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन जो थे, इन्होंने ये बुक लिखा था हिस्ट्री ऑफ इंडिया। और ये जो इंसान थे ना माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन, वो टाइम पे गवर्नर ऑफ बॉम्बे थे, यानी कि वो टाइम पे बॉम्बे नाम था, आज तो मुंबई बोलते हैं हम लोग, तो वो टाइम पे जो बॉम्बे हुआ करता था उसके गवर्नर जनरल थे। और ये चीज कब हुई थी, 1841 में, यानी कि इसके बाद। तो जब ये बुक लिखी गई उसके बाद इंडियन वर्जन भी लिखा गया द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जिसको लिखा गया माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन द्वारा 1841 में, जो कि गवर्नर जनरल थे हमारे बॉम्बे के। और यही टाइम पे क्या हो गया, जो मराठा पीरियड था उनका भी एक बहुत बड़ा रोल है हमारे हिस्ट्री में। मराठा अंपायर, मराठा जो था ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो जो पीरियड था, जो दशक जो चल रहा था, पीरियड ऑफ मराठा एम्पायर की बात करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल माना जाता है इंडियन हिस्ट्री में। तो ग्रांट डफ नाम के इंसान जो थे उन्होंने यहाँ पे ब्रिटिश ऑफिसर द्वारा लिखा गया था मराठा हिस्ट्री, यानी कि एक पीरियड जब चल रहा था मराठा हिस्ट्री का, तो मराठा भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था। दैट्स वाई मराठा हिस्ट्री भी लिखा गया है, मराठा हिस्ट्री के बारे में भी हिस्ट्री में लिखा गया है। और आप भी पढ़ते ही हो ना, बहुत सारे ऐसी हिस्ट्री है जो हम लोग मराठा के बारे में पढ़ा जाता है। और उन्होंने इस बुक लिखा गया था, एक बुक लिखा गया है इनके ऊपर जिसका नाम है the history of Marathas, a history of the Mahrattas, Mahrattas. देखो बहुत अलग स्पेलिंग है इसका, मैं लिखूंगा तो समझेगा, ठीक है ना। अ हिस्ट्री ऑफ, देखो ये मराठा जो हिस्ट्री लिखी गई वो बुक का नाम था अ हिस्ट्री ऑफ महारठास, ठीक है। स्पेलिंग गलत है, देखो आपके सिलेबस में यही दिया हुआ है, that's why I am saying, लेकिन ये महारठास ऐसे ही है, मराठा हम लोग बोलते हैं, ये है महारट्टास, ठीक है। तो महारठास का ये बुक लिखा गया, लेकिन एक्चुअल में मीनिंग इसका यही है कि हिस्ट्री ऑफ मराठास, <laughs> यानी कि मराठा जो पीरियड था उसके टाइम पे जो जो चीजें, जो जो घटनाएं हुई थी वो सब इसमें मेंशन की गई थी। और ग्रांट जब दो थे ना, इनका नाम में लिखा गया नहीं लिखा, हाँ, ग्रांट डफ, ठीक है, तो ग्रांट डफ का ही एक बहुत बड़ा रोल था इसमें। तो ग्रांट डफ जो थे ये बहुत ही ज्यादा लिखते थे ब्रिटिश के बारे में, इंडियन कल्चर और हिस्ट्री के बारे में, और बहुत सारी ये चीजें जो है वो लिखी जाती थी। और खासकर फिर एक कॉलोनल टॉड थे, उन्होंने राजस्थानी हिस्ट्री के बारे में लिखी और उसके दो वॉल्यूम लिखे गए। किसके द्वारा लिखे गए? विलियम के द्वारा लिखे गए, जिनका नाम था विलियम विल्सन हंटर। तो राजस्थान के ऊपर भी लिखे गए, उनके कॉलोनियल के ऊपर लिखे गए। तो विलियम हंटर द्वारा इंडियन हिस्ट्री जो है बताता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल वो भी प्ले करता है। फिर और भी बहुत सारे नाम है जो यहाँ पे मैं लिखूंगा नहीं, लेकिन आपको मैं बता देता हूं, जैसे कि नीलकंठ जनार्दन कीर्तन और विश्वनाथ काशीनाथ रजवाड़े, ये दो ऐसे इंडियन हिस्टोरियन थे जिन्होंने जो ग्रांट डफ राइटिंग था, जो जिन्होंने लिखा था, ये जो ग्रांट डफ ने जो भी हिस्ट्री लिखा था उसके ऊपर यहाँ ने एक्सपोज करने की कोशिश की, यानी कि कुछ चीजें लिमिटेशंस के तौर पे बताई कि आपने जो लिखा है वो सही नहीं है या फिर सही है, उसके हिसाब से बहुत सारे अपोजिशंस और लिमिटेशन का उनको यहाँ पे सामना करना पड़ा था। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पे मैं आज का लेक्चर जो है मैं स्टॉप कर रहा हूं, उसके पीछे रीजन है, ठीक है ना। रीजन ये है कि आज का लेक्चर मुझे छोटा रखना था क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में ना एक बहुत ही डिफरेंट टॉपिक मुझे शुरू करना है। आज भी मैं शुरू करता हूं लेकिन वो टॉपिक ही डिफरेंट हो जाएगा। दैट्स वाई मैं यहां से इसको ब्रेक करके अगले लेक्चर में यानी लेक्चर नंबर फोर में एक नया टॉपिक जो है इसी चैप्टर का, जिसका नाम है दोस्तों इंडियन historiography, जिसका नाम है वेरियस आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क्स। और इसमें आपको क्या पढ़ना रहेगा, कॉलोनियल historiography कैसी होती है, ओरिएंटल historiography कैसी होती है, नेशनलिस्टिक historiography कैसी होती है, यानी कि थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है इन सबसे। इसके लिए आज मैं स्टॉप करूंगा और फिर अगले लेक्चर में कंटिन्यू करूंगा लेक्चर नंबर फोर में, जिसमें हमारा जो टॉपिक है historiography का वो अलग अलग फ्रेमवर्क्स के हिसाब से कैसे होता है वो सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के लिए इतना ही छोटा सा लेक्चर था। उम्मीद करता हूं आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मॉडर्न पीरियड के टाइम किस प्रकार historiography होता था एंड जो भी चीजें मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो बताई है ये सभी चीज आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना और प्लीज दोस्तों अच्छे से पढ़ाई करते रहो क्योंकि यही आपका बेस है। ये जितना आप कंसेप्चुअल नॉलेज जो मैं एक एक चीज पढ़ाता हूं आपको बारीक बारीक से एक एक लाइन आपको पढ़ाता हूं दोस्तों, ऐसा कोई भी टीचर नहीं मिलेगा जो आपको एक एक लाइन पढ़ाए। बहुत सारे लोग फास्ट फास्ट पढ़ा के एक घंटे के अंदर पूरा चैप्टर खत्म करते हैं, लेकिन आप देख सकते हो दोस्तों कि हम हर लेक्चर को यानी कि हर टॉपिक्स को इतना डीप में जाते हैं कि इसीलिए हमें बहुत टाइम लगता है कंप्लीट करने में। तो ऑलरेडी हमने साइंस कंप्लीट किया, इसी हिसाब से इसी प्रकार बहुत मेहनत करके साइंस पूरा का पूरा कंप्लीट किया है, मैथ्स पूरा कंप्लीट किया है, history geography political science continuously पढ़ा रहे हैं और आने वाले दिनों में आपका ये सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा। तो बस आप बने रहो हमारे साथ और चीजें जो हम लोग पढ़ा रहे हैं ये अच्छे से देखते रहो, ठीक है दोस्तों, और इसी प्रकार सपोर्ट करते रहना। बस आपके लिए ऐसे वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको, आपको कैसा लगा प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना। वीडियो अगर पसंद आया, अच्छा लगा दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना, जैसा हम हमेशा बोलते हैं, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि बाकी लोगों को पता चले हम किस हिसाब से उनके लिए मेहनत करके वीडियोस बनाते हैं, तो प्लीज शेयर कर देना। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अगर अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.